हेलो दोस्तो आजम बताएंगे कि भिहार डिस्टी का जो वेकेंसिय आया है उस फॉर्म को मुबाइल से कैसे भरे तो सिंप्ली आपको करना क्या है इस फॉर्म को भरने के लिए आपको सिंप्ली क्रोम ब्राउजर में चला जाना है और वहां पर सर्च करना है वहां पर जाने के बाद आपको नीचे में आ जाना है दोस्तो आपको इस साइड में लेटेस्ट जॉब वाले उप्सन में जाओगे तो नीचे के और अगर आप जाओगे तो यहां पर आपको यह मिल जायागा बिहार डियस्टी विहार डियस्टी ओफिस्यल अटेंडेंट ठीक है कार्याले प्राइचारी तो यह जो वेकेंसी है दोस्तों इसमें ना ही तो एक्जाम होगा आप लोग को पदा होगा और ना ही तो मेरिट लिस्ट बनेगा मतलब जो आपका 10 में जितना मार्क आया है उसके हिसाब से आपको रिजल्ट दिया जाएगा ठीक है डायट इसमें सेलेक्शन होगा इस वेकेंसी के बारे में डिटेल में मैंने बता दिया था एज लिमिट कितना है 18 साल है और मैक्सिम कितना है 40 साल तक फीमेल के लिए और मेल के लिए 37 साल तक यह सब आप लोग जानते होंगे ठीक है चलिए आज दिखाते हैं कैसे इस फॉर्म को फिलप किया जाए सिंप्ली आपको यहां पर नीचे जाना है और यहां पर अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करोगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल जाए है important instructions ठीक है तो चलिए मैं आपको दिखाता हूँ आगे क्या करना है आपको simply click here to register यहां पर क्लिक करना है और simply आपको register कर लेना है register करने के लिए सबसे पहले आपको यहां पर पोस्ट का नाम देना है कारे परचारी उसके बाद अगर आप यह पूछ रहे हैं इसमें कि weather worked as a class fourth employee under the World Bank Polytechnic educational तो इसमें आप अगर yes हो तो yes कर देना या नहीं तो no कर देना ठीक है तो simply मैं यहां पर no कर दे रहा हूँ actually मैंने अपना registration कर लिया है दोस्तों तो आप जैसे जैसे form फिलिप करोगे तो इस तरह से आपको next step by step बताता जाएगा मैंने अपना register कर लिया है तो मैं आपको बता रहा हूँ करके verify करा लोगे verify हो जाएगा तो आपको लिख देगा वहां पर verified उसके बाद mobile नंबर डाल रहा है से इसी तरह से मोबाइल नंबर पर भी ओटीपी आएगा उसको भी verify कर लेना है उसके बाद state select कर लेना है और category जैसे अगर आप मैं general सुने तो general दे दूंगा आप जो भी हो तो अथार पर आपका जिसतर से नाम दिया गया है उसे तरह से आपको नाम देना है उसके बाद यर औफ ऐफ birth एस पर आधार आधार आपका डेटव बर्त आधार पर कितना है वह यहां पर आपको देना अधार नंबर देना है और simply is captures के साथ आपको यहां पर문कर करेbled कर करने के बाद क्या होगा दोस्तों यहां पर लॉग इन करने का ऑप्शन आएगा लॉग इन करने के लिए आपको सिंप्ली क्या करेगा सबसे पहले तो आपको पासवर्ड जेनरेट करने के लिए बोले गा यूजर आइड़ि आपके मेल भीज दिया जाएगा और बुले है की आपको generate करना है तो password simply आप वहाँ से जाकर generate कर लोगे उसके बाद अपना user ID डाल करके यहाँ से login कर लोगे दोस्तों मैं यहाँ पे user ID और password देखे अपना यहाँ पे login कर ले रहा हूँ ठीक है simply यहाँ पे मैंने अपना user ID ID और password डाल दिया है उसके बाद यहाँ से मैं अपना capture यहाँ पे जो मिला है उसको डाल दूँगा 9Y और उस तरह से और यहाँ पे simply मैं यहाँ से login कर लूँगा login करने के बाद यहाँ पे मेरा सारा detail आ जाएगा जैसे कि आप लोग देख रहो हूँ यहाँ पे अपना photo photo basic information personal detail qualifications upload photo signature वगएरा upload कर दिया गया है सिर्फ मेरे को यहाँ पे certificate detail फिल करना है और finalize करना है तो चलिए इसके लिए करना क्या होगा दूस्तों सबसे पहले तो basic instructions में जाना है और किस तरह से basic information आपको डालना है वो तो registration करने के बक्त ही आपका basic detail complete हो जाएगा उसके बाद आपको personal detail माइएगा तो personal detail पे simply आपको click करना है दोस्तों यहाँ पे personal detail में आपको करना कुछ नहीं है simply आपको registration के बक्त में जो जो information डाला था आपने वो तो आही गया होगा लेकिन इसमें करना क्या है आपको simply address डालना है और address के अलाबा आपको एक identification mark डालना है ठीक है कोई भी अपना पहचान कटा ओटा जो भी हो उसका पहचान डालना है इसके बाद simply educational qualifications में आपको क्या करना है 10th के basis पे जितना है simply यहाँ पे आपको educational detail में board कुछ बोर्ड से आप पास किया हो वो पूछेगा institute मतलब की scholarship किया हो उसके बाद आप से पूछेगा certificate number passing year और full mark और कितना mark आपको मिला है और साथ ही इसका percentage पूछेगा तो यह आपको डालना है इसको डालने के बाद simply आपको करना next step में क्या है दोस्तो simply उसके बाद आपको क्या करना है photo और signature यहाँ से upload करना है दोस्तो photo signature के बारे में बता दूँ कि photo आपको 50 कB से नीचे का करना है upload और signature जो है आपको हिंदी और English दोनों में मांगेंगा दोस्तो तो signature आपको क्या करना है हिंदी और इंग्लिज में 20 केवी से नीचे का फोटो डालना है उसके बाद सिंप्ली यहां से आपको सर्टिफिकेट डिटेल डालना है दोस्तों तो सिंप्ली मैं आपको यहां से दिखाऊंगा कि किस तरह से सिंप्ली आप यहां से डालोगे जैसे देखें डोमीसियल सर्टि certificate आपको देना है दोस्तों उसके बाद disability certificate उसके बाद अगर word of freedom fighter certificate है तो आप उसको भी डाल सकते हो दोस्तों यहां से उसके बाद दोस्तों यहां पर experience certificates in case of class 4 employee of the world bank अगर यह है आपके पास तो इसको भी डाल सकते हैं और सिधा simply यहां से save कर सकते हो करने के बाद go to home पर जाना है दोस्तों simply और उसके बाद करना क्या है दोस्तों यहां पर finalize application यहां पर जाओगे simply दोस्तों और finalize application जब तक आप देखिए अपना certificate domicial certificate डीटेल नहीं डालोगे तब दक आपको नहीं होगा अगर general category से होतो है simply उसके बाद क्या हो जाएगा दोस्तों आपका यह form fill up हो जाएगा तो मैंने overall इस तरह से आप simply अपना form भर सकते हो ठीक है तो उमीद है कि वीडियो आपको informative लगा हो वीडियो informative लगा हो तो प्लीज लाइक करें साथ हैं मिलते हैं किसी और वीडियो में और नए topic के स्वेस्ट है कि आप जल्दी से जल्दी अपना अविदन कर ले या हमारे साथ जूर रहे ताकि सबसे पहले आपको डिटेल मिल पाए ठीक है